जेएमएम नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने मुंबई में राहुल गांधी की न्याय यात्रा के समापन को लेकर मीडिया को धन्यवाद दिया और साथ ही मुंबई में Kalpana Soren की बातों को कोट करते हुए उन्होंने कहा कि झारखंड नहीं झुका है तो भारत भी नहीं झुकेगा, I.N.D.I.A गठबंधन जीतेगा। भाजपा वाले हमारी एकता और मजबूती को देखकर तिलमिला गए हैं। वहीं गांडे सीट को लेकर जेएमएम ने राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारी पर भी सवाल खड़ा किए।
झारखंड ने जिस प्रकार सामने आकर काम किया है, आज देश को भी इस काम को करना है। Kalpana जी ने भी कही, जैसे झारखंड नहीं झुका है तो भारत भी नहीं झुकेगा। झारखंड लड़ेगा, भारत लड़ेगा, इंडिया जीतेगा। अब मुद्दा विहीन हो गए। आज से मैं सुबह से देख रहा था, राहुल जी ने जिस असुरी शक्ति का नाम लिया था, उसको किस प्रकार से ये लोग टॉस करते हैं।
और रांची से सहयोगी कुंदन इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। कुंदन, पूर्व सीएम hemant soren की पत्नी Kalpana Soren लगातार सुर्खियों में बनी हुई है। पहले झारखंड में उन्होंने मंच से बीजेपी को ललकारा और अब मुंबई पहुंचकर भी उनका वही अंदाज देखने को मिला और यही वजह है कि Kalpana Soren ने जो भी बातें कही उसका असर अब झारखंड की राजनीति पर होता हुआ नजर आ रहा है। कुंदन।
बिल्कुल रश्मि, जिस तरीके से पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren को जो करप्शन के चार्ज में जेल जाना पड़ा, उसके बाद से जो है कहीं ना कहीं जो झारखंड की सियासत है उसमें काफ़ी चीज़ बदलाव देखने को मिल मिल रहा है। चाहे हम मुख्यमंत्री की बात कर ले, मुख्यमंत्री के जो चेहरे बदले गए, या फिर अगर हम बात करें तो Kalpana Soren की जो राजनीति में सक्रियता है उसको लेकर भी अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं ये बदलाव बहुत बड़ा देखने को मिल रहा है। हालांकि इसी बीच जो मुख्य विपक्षी पार्टी भाजपा जो है वो सीधे तौर पे Kalpana Soren पे भी हमलावर दिख रही है। चूंकि जो एंट्री हुई है वो कहीं ना कहीं वो बहुत बड़े रूप में देखा जा रहा है। चूंकि Kalpana Soren जो है पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren की पत्नी है वो, और निश्चित ही यह माना जा रहा है कि hemant soren की पत्नी होने के नाते उनके उत्तराधिकारी के रूप में भी जो है वो खरी होती हुई दिखाई दे रही है। और hemant soren के जो सपने हैं उस उसको चार चांद लगाने के लिए जो है दिन रात एक वो करके और राजनीति के हर वो पहलू को समझकर और कदम से कदम बढ़ा रही है। भाजपा जो है उसको लेकर भी हमलावर दिख रही है।
जी।
चूंकि जिस तरीके से Kalpana Soren एक प्रकार से कहिए कि सिंपैथी कार्ड भी जो है देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं इस इसको लेकर जो है भाजपा की जो है सिरदर्द बढ़ने वाली है, तो इसको लेकर भाजपा काफी हमलावर दिख रही है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो जो गठबंधन में कांग्रेस जो उन, उनकी जो पार्टी है जेएमएम के साथ में जो कांग्रेस है वो भी जो है कहीं ना कहीं इसको देख रहा है कि फ्यूचर में जो है Kalpana Soren बहुत आगे तक जा सकती, चूंकि एक तो महिला है और दूसरे जो है वो पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren की वो पत्नी है। तो इस ये पूरे जो आप कह सकते हैं समझने की चीजें जो हैं वो सबसे महत्वपूर्ण ये है कि स्ट्रांग महिला के रूप में जो है वो Kalpana Soren आ, आगे आने वाले भविष्य में झारखंड को एक बड़े स्ट्रांग महिला के रूप में जो है झारखंड को मिल सकता है। जी रश्मि,
बिल्कुल कुंदन, और सिंपैथी वोट भी Kalpana Soren के साथ है, ऐसे में क्या उम्मीद जताई जाए? क्या जो चर्चा हो रही है कि गांडे से Kalpana Soren उम्मीदवार हो सकती है, पार्टी इस पर कोई फैसला ले सकता है?
निश्चित तौर पे पूर्व में जो कयासों का बाजार जो गर्म हुआ था, जिस जिस समय सरफराज अहमद जो वहाँ के विधायक थे, उन्होंने जो अपनी विधायकी से जो इस्तीफे सौंपे थे, तो उसके बाद से ही ये कयास लगने लगे थे कि वहां से जो है Kalpana Soren उम्मीदवार होंगी। हालांकि अभी इस पूरे प्रकरण पे ना तो जेएमएम का कोई स्टैंड सामने आया है, ना कांग्रेस का आया, आया है और ना ही जो है Kalpana Soren जो है स्पष्ट कुछ कर रही है।
जी
लेकिन ये कयास जो है ये लगाए जा रहे हैं कि जिस तरीके से जो विधायक का इस्तीफा हुआ था और चूंकि उस समय ही जो है पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren जो है ईडी को पूछताछ के लिए जो है समय भी दिए थे, तो ये कयास उसी समय से लगने लगे थे कि Kalpana Soren वहां से जो है बतौर विधायक जो है आ, ये, ये कह सकते हैं कि इंडिया गठबंधन की कैंडिडेट होंगी।
बिल्कुल कुंदन, इंतजार करना होगा कि पार्टी की तरफ से औपचारिक ऐलान कब किया जाता है। बहुत शुक्रिया कुंदन आपका तमाम जानकारी के लिए।